नमस्कार दोस्तो एसके एजुकेशन यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो यदि आप नई है चैनल पर तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर और शेयर करें दोस्तो रीट का एक्जम 24 जुलाई को सुनिस्चित के गया है और इसके लिए बोर्ड ने दिशा निर्देश जारी कर दिया है परिक्षिया से एक गंटा पूर दोस्तो आपको सेंटर पर पहुंचना जरूरी है क्योंकि इसके बाद में आपको किसी भी कंडिशन में सेंटर क अंदर पर वेस नहीं दिया जाएगा क्योंकि दोस्तो ये इसलिए किया गया है कि बोर्ड की जो ये परिक्षा आयजित करवाई जा रही है ये सुनिस्चिता के साथ संपन की जा सके और दोस्तो आपको फर्ष्ट पारी में दस से साड़े बारा बज़े तक जो एक्जाम है उसके लिए आपको 9 बज़े के बाद में किसी भी कंडिशन में एंट्री नहीं दी जाएगी और दोपैर में जो दूसरी पारी है तीन से साड़े पांस बज़े तक उसमें आपको दो बज़े तक ही एंट्री मिलेगी इसलिए आप समय से पहले सेंटर पर पहुँचें और बोड के जो दिशा निर्देश हैं उनको एक बार अविश्य देखें और उसी हिसाब से तैयार होकर निकलें दोस्तो हाब बाजू की सर्ट पहननी है आपको और सिलिपर पहननी है साधा किसी भी परकार के सूज अलाव नहीं होंगे और फूलास्तिन की सर्ट आदी अलाव नह नहीं है दोस्तों जो तेश चोवेस जुलाई को जो रीट है उसके दिशा निर्देश बोड ने साफ साफ जारी कर दिये यदि इनमें किसी परकार से आपने ध्यान नहीं दिया तो आप चूक सकते हैं परिख्षय देने से इसलिए दोस्तों आपको ध्यान में रखना पड़ेगा और इस बार नेट बंदी नहीं की जाएगी क्योंकि बड़ी सक्ति के साथ एक्जाम होगा दोस्तों इस बार रिट का पेपर आपको हाथ में परिख्षय के बाद में हाथ में नहीं थमाये जाएगा क्योंकि आपको OMR सीट की कोपी ही मिलेगी और जो भी पेपर होगा वो CCTV की निंगरानी में होगा इस बार रिट एक्जाम होने के बाद स्टुडेंट से पेपर वापिस ले लिया जाएगा उन्हें सिर्फ OMR सीट की कार्बन कोपी ही दी जाएगी और जितने भी जिला कलेक्टर हैं उनको साप निर्देश जारी कर दिये हैं किस परकार से एक्जाम के लिए सिक्योर्टी होगी समद्दी तदिगारियों की बैठक ली जा रही है सबागार में और जहां पर सेंटर है उनके प्रिंशिपल को वहां बुलाए गया है और उनको जाने का लिए जा रही है दोस्तों तेश तारिक को सनिवार को फर्स्ट पारी में केवल लेवल वन का एक्जाम है उसके बाद में जो तीन पारिया बचेंगी उनमें केवल लेवल टू का एक्जाम होगा और बोड़ ने दोस्तों इस बार बोड़ ने साप जारी कर दिया है कि किसी भी परकार की एवांचित गतिविद्या सेन नहीं की जाएंगी दोस्तों बोड़ की साइट पर फोर्गेट चाला नमर का ओप्शन भी रिलिज हो गया है किसी भी दियारती के पास यह अपने चाला नमर नहीं गिजन के यह फोर्म नहीं है डिट का बरा हुआ तो उनको किसी भी परकार से एडमिट कारड निकालने में किसी परकार की समस्चा का संबना नकरना पड़े इसलिए बोड़ ने चाला नमर का ओप्शन दे दिया है यहां से अपन चाला नमर फोर्गेट करके और अपना एड बेस्ट आप लग्ट